Hey guys and welcome back. तो ये हम लोग का MERN Stack का कोर्स चल रहा है जिसके अंदर ये हम लोग का 133 नंबर वीडियो है। हम लोगों ने ऑलरेडी अपने कोर्स के अंदर H T M L, C S S और बूटस्ट्रैप को कंप्लीट कर रखा है और आज से हम लोग अपने JavaScript के अंदर इवेंट्स वगैरह पढ़ने वाले हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो अगर आप इस फ्री कोर्स को देख रहे हो तो इस चैनल को subscribe करना ना भूलें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग डॉम इवेंट्स पढ़ने वाले हैं। अब ये डॉम इवेंट क्या होता है, चलिए इसके बारे में सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है डॉम इवेंट्स और document object model events are a fundamental part of a web development that enable interaction in a web application. Events are action or occurrence that are happen in the browser, such as user clicking a button, resizing a window, submitting a form. DOM event provide a way to detect and respond to this action. तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अगर हम लोग इसको सिंपल लैंग्वेज में समझना चाहें तो ये डॉम इवेंट, इवेंट का मतलब क्या होता है, घटना। घटना यानी कि कोई भी एक्शन अगर हम लोग के वेबसाइट के अंदर अकर होता है तो उसको हम लोग इवेंट्स कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम लोगों ने बहुत ढेर सारा अपने सी एस एस के अंदर बटन वगैरह क्रिएट किया है। Let's suppose that कि यहाँ पे मेरे पास एक क्लिक मी बटन है और जब हम लोग अपने इस बटन पे क्लिक करते हैं तो कुछ भी नहीं होता है। इवन तो वहाँ पे हम लोग का इवेंट ट्रिगर हो रहा है। इवेंट क्या ट्रिगर हो रहा है कि हम लोग अपने वेबसाइट के अंदर अपने बटन के ऊपर क्लिक कर रहे हैं, बट उस इवेंट के ट्रिगर होने पे कुछ हम लोग को रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है, कोई एक्शन नहीं हो रहा है। तो उसी एक्शन को क्रिएट करने के लिए हम लोग अपने JavaScript का यूज़ करते हैं कि वेदर हम लोग अपने इस बटन पे क्लिक कर रहे हैं तो हम लोग का क्या हैपन हो रहा है। तो इस बटन पे क्लिक करना हम लोग का इवेंट हो गया। अब क्लिक होने के बाद जो भी हम लोग का एक्शन परफॉर्म होगा उसको हम लोग बोलते हैं Event Handling. तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है event handling. To respond to an event we attach event listener to H T M L element and event listener is a function that get executed when a specific events occur. यानी कि एकदम सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पे लिखा हुआ है कि जब भी हम लोग की वेबसाइट के अंदर कोई इवेंट होता है, इवेंट जैसे हम लोगों ने बटन पे क्लिक किया, हम लोगों ने अपने विंडोज़ को रिसाइज़ किया, तो वहाँ पे हम लोग का एक इवेंट अकर हुआ। अब उस इवेंट अकर होने के बाद हम लोग कोई एक्शन परफॉर्म करते हैं कि इस बटन को क्लिक करने के बाद let's suppose that कि बैकग्राउंड को रेड कर दो। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक Event Handling को यहाँ पे अप्लाई करते हैं। ठीक, अब हम लोग के पास मल्टीपल टाइप के इवेंट्स होते हैं, जैसे हम लोग के पास माउस इवेंट होता है जिसके अंदर हम लोग का क्लिक होता है, माउस ओवर होता है, माउस आउट होता है। हम लोग के पास कीबोर्ड इवेंट्स होता है, जैसे कि हम लोग का keyboard down, key up, key press. हम लोग के पास फॉर्म इवेंट्स होता है, हम लोग के पास डॉक्यूमेंट्स इवेंट्स होता है, हम लोग के पास विंडो इवेंट्स होता है। तो चलिए एक एक करके हम लोग अपने सारे इवेंट्स को देखते हैं। तो हम लोग यहाँ पे अब अपने इवेंट्स को अप्लाई करना देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग अपने इवेंट्स को अप्लाई करते हैं। तो हम लोग सबसे पहला जो देखने वाले हैं वो है हम लोग का इनलाइन इवेंट। अब ये इनलाइन इवेंट क्या होता है इसके बारे में हम लोग सबसे पहले थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है an inline event in web development refer to the directly specifying the JavaScript Code within the HTML document typically as a part of HTML tag attribute. यानी कि इनलाइन इवेंट्स का मतलब ये है कि हम लोग अपने directly H T M L tag के अंदर अपने JavaScript के कोड को लिखते हैं। ये सुनने में हम लोग को थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा कि कैसे हम लोग अपने एच टी एम एल के अंदर JavaScript को लिखते हैं। तो यहाँ पे अगर हम लोग एक एग्जांपल देखें तो यहाँ पे देखो हम लोग का एक बटन क्रिएटेड है। ये बटन हम लोग का एक एच टी एम एल का बटन है जिसके अंदर हम लोगों ने यहाँ पे ऑन क्लिक एट्रीब्यूट का यूज़ किया हुआ है। ये हम लोग का एक एट्रीब्यूट है। अब इस एट्रीब्यूट के अंदर देखो हम लोगों ने अपने JavaScript का कोड लिखा हुआ है। JavaScript का कोड यानी कि यहाँ पे हम लोग अलर्ट को प्रिंट करा रहे हैं। अब ये जो ऑन क्लिक है ना, ये हम लोग का एक इवेंट हैंडलर है, यानी कि इसके हेल्प से हम लोग अपने इवेंट को हैंडल करते हैं। कोई भी हम लोग के वेबसाइट के अंदर अगर चेंजेस आएगा, हम लोग के कोई भी बटन के ऊपर अगर कोई क्लिक करेगा तो ऑन क्लिक की हेल्प से हम लोग अपने उस इवेंट को हैंडल कर लेंगे। अगर एग्जांपल के लिए मैं आपको इसका कोड दिखाऊं तो यहाँ पे देखो ये हम लोग का एक एच टी एम एल का फाइल ओपन है और यहाँ पे मैं अपने बॉडी के अंदर एक बटन क्रिएट करता हूँ, ठीक। और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ क्लिक मी। सेव करूँ मैं इसको तो ये देखो हम लोग का क्लिक मी यहाँ पे दिख रहा है। अब अगर मैं अपने इस क्लिक मी के ऊपर क्लिक करूं तो देखो हम लोग की वेबसाइट के अंदर यहाँ पे इवेंट हैपन हो रहा है। इवेंट क्या हम लोग का हैपन हो रहा है कि हम लोग अपने बटन के ऊपर क्लिक कर रहे हैं, बट हम लोग उस इवेंट के ऊपर अपने इवेंट को हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि हम लोग उस बटन पे क्लिक होने के बाद कोई एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। तो उस एक्शन लेने के लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं ऑन क्लिक एट्रीब्यूट का। तो यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ ऑन क्लिक और अपने ऑन क्लिक के अंदर लेट सपोज that मैंने कॉन्सोल डॉट लॉग कराया बटन क्लिक्ड, ठीक। अब अगर मैं इसको सेव करूं तो यहाँ देखो अभी हम लोग को कुछ भी नहीं दिख रहा है, बट जैसे ही मैं अपने इस बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखो हम लोग का इवेंट हैंडल हो गया और कंसोल के अंदर हम लोग को दिख रहा है बटन क्लिक्ड। अगर मैं अगेन क्लिक किया तो अगेन दिख रहा है, अगेन अगेन, जितनी बार मैं क्लिक करूँगा उतनी बार हम लोग को यहाँ पे हम लोग का इवेंट हैंडल होते हुए दिख रहा है। यानी कि यहाँ पे हम लोग का एक इवेंट हो रहा है। इवेंट क्या हो रहा है कि हम लोग अपने वेबसाइट के अंदर अपने बटन के ऊपर क्लिक कर रहे हैं। अब उस क्लिक करने के बाद हम लोग का क्या हो रहा है, हम लोग अपने उस क्लिक को हैंडल कर ले रहे हैं अपने ऑन क्लिक इवेंट हैंडलर की हेल्प से। अब ये हम लोग का इनलाइन है। इनलाइन इसलिए है क्योंकि हम लोग देखो इसको डायरेक्टली अपने H T M L tag के अंदर लिख रहे हैं। अब यहाँ पे ऐसा नहीं है कि केवल हम लोग कॉन्सोल लॉग करा सकते हैं, अगर हम लोग को कुछ डिफरेंट वर्क कराना है तो हम लोग वो भी करा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैंने यहाँ पे अलर्ट प्रिंट कराया और अलर्ट के अंदर मैंने लिख दिया इवेंट हैपन। अब अगर मैं सेव करूँ और जैसे ही मैं अपने इस बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देखो हम लोग का अलर्ट आ गया इवेंट हैपन। तो कुछ इस तरह हम लोग अपने इवेंट को हैंडल करते हैं अपने ऑन क्लिक इवेंट हैंडलर की हेल्प से, ठीक। बट यहाँ पे हम लोग अपने इनलाइन इवेंट हैंडलर का ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि ये हम लोग के लिए कोड थोड़ा सा बल्कि कर देता है। एग्जाम्पल के लिए लेट्स सपोज that कि हम लोग के पास टेन बटन्स हैं, जितने भी वो दस बटन्स हैं उन सब का काम एक ही है कि वो कॉन्सोल लॉग कराए बटन क्लिक, ठीक। तो उस केस में अगर देखो यहाँ पे मैं अगर यहाँ पे कॉन्सोल डॉट लॉग कराऊँ button clicked. Save करूँ मैं इसको, तो जैसे ही देखो मैं अपने इस बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, हम लोग का बटन क्लिक दिख रहा है। लेट सपोज that यहाँ पे हम लोग के पास मल्टीपल बटन्स हैं, तो सबके लिए देखो हम लोग को यहाँ पे different different on click apply करने के बाद बार बार हम लोग को रिपीटेड कोड लिखना पड़ रहा है, console dot log button click, console dot log button click. तो इस तरह हम लोग का जो एच टी एम एल का कोड है वो हम लोग का बल्कि हो जाता है, इसलिए हम लोग अपने इनलाइन इवेंट हैंडलर का ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं। ठीक, तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया है कि हम लोग कैसे अपने इवेंट को हैंडल करते हैं अपने इनलाइन इवेंट्स हैंडलर की हेल्प से, जो कि आपको देखो हम लोग के डायरेक्ट टैग के अंदर दिख रहा है और टैग के अंदर डायरेक्टली हम लोग अपने इवेंट्स को अप्लाई कर दे रहे हैं। ठीक, अब हम लोग क्या करते हैं, हम लोग थोड़ा सा डिफरेंट देखते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, अपने इवेंट को हैंडल करेंगे अपने JavaScript के अंदर। तो चलिए उसको भी थोड़ा सा समझते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग अपने माउस इवेंट्स को ही देखने वाले हैं, बट इस टाइम हम लोग अपने इवेंट्स को अपने JavaScript के अंदर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग का माउस इवेंट क्या है इसके बारे में पहले हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, mouse events in a web development refer to the interaction that occur as a result of user mouse action within a web page. Again mouse event यानी कि यहाँ पे आपको जो ये कर्सर दिख रहा है, इस कर्सर की हेल्प से देखो मैं यहाँ पे कुछ भी लिख पा रहा हूँ। तो यहाँ पे हम लोग का एक इवेंट चल रहा है, ये हम लोग का एक इवेंट है। अगर यहाँ पे हम लोग का एक बटन है, इस बटन के ऊपर अगर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो वहाँ पे हम लोग का एक इवेंट हैपन हो गया और वो इवेंट हम लोगों ने अपने माउस की हेल्प से क्रिएट किया है, तो इसलिए उसको हम लोग माउस इवेंट बोलते हैं। ठीक, अब यहाँ पे हम लोग अपने JavaScript के थ्रू अपने इवेंट को हैंडल करने वाले हैं। तो इसके पहले हम लोग थोड़ा सा सबसे पहले अपना कोड देखते हैं। तो यहाँ पे देखो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले अपने जो भी हम लोग के एच टी एम एल के अंदर बटन्स वगैरह होगा, जिसके ऊपर भी हम लोग को अपने माउस इवेंट को अप्लाई करना है, उसको हम लोग सेलेक्ट करेंगे। तो देखो यहाँ पे मैंने अपने क्वेरी सेलेक्टर की हेल्प से अपने बटन को सेलेक्ट किया है और अपने एक वेरिएबल के अंदर मैंने स्टोर किया हुआ है। ठीक, अब मैं क्या करूँगा, अपने बटन के ऊपर ऑन क्लिक इवेंट को अप्लाई करूँगा और ऑन क्लिक इवेंट को अप्लाई करने के बाद देखो मैंने यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट किया है प्रिंट अलर्ट नाम का, जिसके अंदर मैंने अलर्ट को प्रिंट कराया है और मैंने अपने ऑन क्लिक इवेंट के अंदर अपने प्रिंट अलर्ट फंक्शन को असाइन कर दिया है। अब यहाँ पे आप ध्यान से समझना कि यहाँ पे ये जो हम लोग का ऑन क्लिक है ये कोई हम लोग का फंक्शन नहीं होता है, यानी कि यहाँ पे हम लोग अपने इसको इस तरह नहीं लिखते हैं, पैरेंथेसिस नहीं लगाते हैं। ये ऑन क्लिक हम लोग का एक तरह से प्रॉपर्टी होता है, जिस प्रॉपर्टी के अंदर हम लोग अपने फंक्शन को असाइन कर सकते हैं। जैसे हम लोग का इनर टेक्स्ट, जैसे प्रॉपर्टी होता था इनर टेक्स्ट इक्वल्स टू हम लोग कोई भी टेक्स्ट लिख देते थे, सेम उसी तरह हम लोग का ये ऑन क्लिक भी होता है। ठीक, तो चलिए अगेन इसको कोड के अंदर हम लोग करके देखते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोग का एक बटन क्रिएटेड है जिसके अंदर हम लोगों ने इनलाइन ऑन क्लिक को अप्लाई किया हुआ है। मैं यहाँ से इसको रिमूव करता हूँ और मैं सेव करता हूँ और जैसे ही देखो मैं यहाँ पे बटन पे क्लिक करूँगा तो कुछ भी हैपन नहीं होगा। ठीक, अब हम लोग क्या करते हैं, अपने JavaScript के अंदर आते हैं और यहाँ पे मैं आ करके सबसे पहले अपने बटन को एक्सेस करता हूँ। तो उसके लिए let my button equals to document डॉट क्वेरी सेलेक्टर और इसके अंदर मैंने अपने बटन को पास कर दिया। अब मैंने अपने बटन को सक्सेसफुली सेलेक्ट कर लिया, ठीक। अब मैं क्या करने वाला हूँ, मैं अपने बटन को ज़रा कॉन्सोल लॉक कराता हूँ, कॉन्सोल या फिर कॉन्सोल डी I R कराता हूँ, माई बटन, ठीक। सेव करूँ इसको तो ये देखो हम लोग का बटन का ऑब्जेक्ट आ गया। इसको अगर मैं ओपन करूँ तो जितने भी हम लोग के इवेंट्स होते हैं वो बेसिकली हम लोग के ऑन से स्टार्ट होते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आऊँ तो यहाँ पे देखो जितनी भी चीज़ें दिख रही है, on click, on close, on copy, on cut, on D B click यानी कि ऑन डबल क्लिक, ये सारे हम लोग की इवेंट्स हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, अपने बटन के ऊपर यानी कि माई बटन के ऊपर ऑन क्लिक को अप्लाई करता हूँ और इसके अंदर मैं एक फंक्शन को अप्लाई कर देता हूँ यानी कि फंक्शन, और इसके अंदर मैं कॉन्सोल लॉग कराता हूँ बटन क्लिक्ड। सेव करूँ मैं इसको, यहाँ पे देखो जैसे ही मैं अपने बटन पे क्लिक करूँगा ये देखो हम लोग का कॉन्सोल लॉग हो गया। अगेन क्लिक किया, अगेन हो जाएगा। जितनी बार मैं क्लिक करूँगा उतनी बार हम लोग का यहाँ पे कॉन्सोल लॉग होगा, ठीक। तो इस तरह देखो हम लोगों ने अपने JavaScript के अंदर अपने इवेंट को हम लोगों ने हैंडल किया। अब ऐसा नहीं है कि डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे फंक्शन क्रिएट कर दें, हम लोग एक अपना अलग से फंक्शन क्रिएट कर सकते हैं और उसको वहाँ पे हम लोग असाइन कर सकते हैं। यहाँ पे लेट सपोज that मैंने फंक्शन क्रिएट कर दिया और इस फंक्शन का नाम मैंने प्रिंट दे दिया, ठीक। अब यहाँ पे मैं अपने प्रिंट को असाइन कर दूंगा, सेव करूँ मैं। अगर मैं अगेन अपने क्लिक मी बटन पे प्रेस करूँ तो यहाँ पे देखो हम लोग का बटन क्लिक दिख रहा है। यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली पैरेंथेसिस नहीं लगाते हैं, उसके पीछे कारण ये है कि अगर हम लोगों ने तुरंत यहाँ पे पैरेंथेसिस लगा दिया तो तुरंत हम लोगों ने अपने फंक्शन को इन्वोक कर दिया। अब अगर मैं सेव करूँगा तो देखो हम लोग का तुरंत यहाँ पे प्रिंट होकर के दिखेगा। अब अगर मैं बटन पे क्लिक करूँ तो कुछ भी नहीं होता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी पहले समझ रखी है, तो इस चीज़ को लेकर के आपको प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, मैं अपने डिफरेंट फंक्शंस को भी क्रिएट कर सकता हूँ। प्रिंट अलर्ट नाम का, जिसके अंदर मैं अपने अलर्ट को प्रिंट कराता हूँ बटन क्लिक्ड। अब अगर मैं सेव करूँ और यहाँ पे प्रिंट अलर्ट को अगर मैं कॉल करूँ, यहाँ से हम लोग को पैरेंथेसिस हटाना होगा। अब यहाँ पे हम लोग सेव करते हैं। अब देखो जैसे ही मैं बटन पे क्लिक करूँगा हम लोग का यहाँ पे अलर्ट दिखेगा, ठीक। तो इस तरह हम लोग का ऑन क्लिक इवेंट वर्क करता है। मेनली हम लोग इसका ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं, हम लोग अपने इवेंट लिसनर का सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग अपने अगले आने वाले वीडियोस के अंदर देखेंगे। बट फिर भी हम लोग को पता होना चाहिए कि कैसे ये हम लोग का वर्क करता है, ठीक। अब ऑन क्लिक के अलावा भी हम लोग के पास काफ़ी ढेर सारे इवेंट्स होते हैं। अगर मैं यहाँ पे नीचे आऊँ तो यहाँ पे देखो हम लोग को बहुत ढेर सारे इवेंट्स दिख रहे हैं। यहाँ पे ऑन माउस एंटर दिख रहा है हम लोग का, ऑन माउस ओवर दिख रहा है, ऑन माउस अप दिख रहा है। तो इसमें से हम लोग एक अप्लाई करके देखते हैं। जैसे जैसे कि मैं यहाँ पे ऑन क्लिक को रिप्लेस करता हूँ ऑन माउस ओवर से, सेव करूँ मैं इसको, तो यहाँ पे देखो अभी हम लोग को कुछ भी नहीं दिख रहा है, ठीक है। और मैं यहाँ से प्रिंट अलर्ट को हटा करके अपने प्रिंट वाले फंक्शन को कॉल करता हूँ। तो यहाँ पे देखो जैसे ही मैं अपने इस माउस के कर्सर को लेके आऊँगा अपने बटन के ऊपर। तो यहाँ पे देखो हम लोग का बटन क्लिक दिख रहा है। मैं क्लिक नहीं कर रहा हूँ, केवल कर्सर को लेकर जा रहा हूँ तो हम लोग का बटन क्लिक दिख रहा है, ठीक। तो जैसे हम लोग का ऑन क्लिक वर्क करता है, वैसे ही हम लोग का ऑन माउस इंटर वर्क करता है। तो सारे के सारे सिमिलर ही वर्क करते हैं। तो होपफुली आपको समझ में आ गया हो कि कैसे हम लोग अपने इवेंट्स को हैंडल करते हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.